Hello students, welcome to my channel आज हम exercise 1.3 का question number 2 solve करेंगे verify the following अब गर रीची आपको जो दिया है ए उसमें क्या करना है verify करना है याने कि left hand side और right hand side क्या होने चाहिए? equal, ओके? तो पेले हम क्या करेंगे left hand side अब देखो left hand side में क्या दिया है? 18 into 7 plus minus 3 और क्या दिया है? bracket तो पेले हमको क्या करना है? bracket off करना है 18 का 18 ऐसे ही रखना है into 7 plus minus minus 3 18 into 7 में से 3 कट करेंगे तो क्या बचे का? 4 18 4 दा, 72 तो left hand side का answer क्या आया? 72 2 अब हमको क्या करना है? right hand side right hand side में बेसा ही करने का पेले ब्रेकेट के अंदर कर देने का solution multiplication, addition, subtraction जो भी होता है वो और बाद में bracket off करके बाहर निकलना है बोर्ड मास के इस साब से चलो 18 into 7 और फिर क्या दिया है? plus 18 into minus 3 तो पेले ब्रेकेट में आमको क्या दिया है? 18 into 7 18 into 7 plus 18 into minus 3 अब देखो 18 into 7 जा कितना होता है? 126 plus 18 into 3 जा 54 plus minus minus तो यहाँ पे जो 54 है वो minus में आएगा तो हमको प्रेकेट में दिखना पड़ेगा 126 plus minus minus 54 126 में से 54 सब्ट्रेक करेंगे तो आंसर क्या आएका? 72 अब देखो left-hand side भी 72 है और right-hand side भी 72 तो यह हमारा verify हो गया है equation left-hand side और right-hand side दोनों का आंसर से माता है तो यह हमारी equation verify हो गई है अब देखते है B B में भी ऐसा ही करना है पहले हमको क्या solve करना है? left-hand side left-hand side में भी देखो पहले हमको bracket off करना है तो पहले minus 21 multiply minus 4 plus minus minus 6 minus 21 multiply minus minus plus 6 plus 4 10 बड़े की sign क्या आएगा? minus अब देखो addition और subtraction में तो आपको बड़े की sign रखनी है ऐसे यह answer आता है लेकिन multiplication में आपको क्या करना है? मैंने वह आपको trick दी थी वह odd और even वाली अगर हमको minus की sign odd में है तो answer minus आएगा और even में है तो answer plus में आएगा यह वाली equation trick है वह कभी याद रखनी है product में यानि के multiplication में बाकी जो आप subtraction addition करते है उसमें तो एसा ही होता है बड़े की sign आती है answer में ok 21 multiply by 10 तो क्या करेंगे 0 का 0 रख देंगे 21 वंचा 21 और minus कितनी बार है देखो 1,2 even नंबर में है तो answer के आएगा plus में चलो अब हम right inside करते है 21 for the minus minus ok लेकिन यहाँ पर क्या है बीच में multiplication तो हमको minus कि sign अभी देखनी नहीं है पहले हमको multiplication करना है 21 for the किसका multiplication करना है 21 for the 21 for the 84 अब देखनी है minus कितनी बार है 1,2 even नंबर में तो answer के आएगा positive ok plus 21 6 21 6 क्या होता है 126 अब इसने भी देखो minus कि sign कितनी बार है 1,2 even नंबर में है तो यह भी answer के आएगा plus यानि की positive में अब 84 plus 126 84 plus 126 के आएगा answer 210 देखो left-hand side भी 210 है और right-hand side भी 210 है तो हमारे यह equation भी verified हो जाती है left-hand side और right-hand side का answer same है इसे लिए okay got it के बाल मुद olsun साफ क्यू़ क्भर we